Hello everyone, welcome to Complex Engineering. तो अभी हम लोग डिस्कस करेंगे curl of a vector field के बारे में, या फिर जो कर्लिंग इफेक्ट होता है उसका मतलब क्या होता है उसी के बारे में हमें डिस्कस करना है आज। तो यहाँ पर हमने कंसीडर किया vector field. अभी ये vector field का मतलब क्या है, अगर कोई भी वेक्टर क्वांटिटी फील्ड बना रही हो तो जो फील्ड होगी उसको हम लोग बोलेंगे vector field. फॉर एग्जाम्पल हम लोग डिस्कस कर रहे हैं स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी के कॉन्सेप्ट। तो जो vector field होगी वो होगी इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी, या फिर हम लोग बोल सकते हैं जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगी वो होगी vector field. तो यहाँ पर हमने vector field कंसिडर की तीन टाइप की। यहाँ पर हमने ये वाली vector field कंसिडर की, यहाँ पर ये जो लेंथ है एरो की वो इंडिकेट करेंगी वो vector field का मैग्नीट्यूड। तो यहाँ पर हमने ये वाली vector field कंसिडर की और यहाँ पर हमने ये वाली vector field और यहाँ पर हमने ये वाली vector field. अगर हम लोग ये तीनों vector field को अगर हम लोग ध्यान से देखें तो ये वाली जो vector field है इसका जो मैग्नीट्यूड है वो है ऑलमोस्ट कॉन्स्टेंट। ये वाली जो vector field है, यहाँ पर ये वाली जो vector field है इसका जो मैग्नीट्यूड है पहला इंक्रीज कर रहा है फिर उसके बाद डिक्रीज करते जा रहा है। सिमिलरली अगर हम लोग ये वाली vector field को देखें तो ये वाली जो vector field है इसमें हमें कुछ रोटेटिंग जैसा नेचर दिख रहा है, रोटेटिंग इफेक्ट दिख रहा है। तो अगर हम लोग ये वाली vector field के आगे अगर हम लोग एक ऑब्जेक्ट रख दे, वन डायमेंशनल ऑब्जेक्ट रख दे, तो जो ऑब्जेक्ट होगा वो ट्रांसलेशनल मोशन कवर करेगा। मगर ये वाली vector field के आगे अगर आप एक ऑब्जेक्ट रख दो तो ये जो ऑब्जेक्ट होगा वो अपनी एक्सिस से कर जाएगा रोटेट, क्योंकि ऑब्जेक्ट के ये वाले पर्टिकुलर पॉइंट पर फोर्स का जो मैग्नीट्यूड होगा वो ज़्यादा होगा और यहाँ पर कम होगा, जिसकी वजह से जो ऑब्जेक्ट होगा वो अपनी एक्सिस से करेगा रोटेट। यहाँ पर अगर हम लोग देखें ये वाली जो vector field है वो इटसेल्फ रोटेटिंग है, तो इस केस में अगर हम लोग ये ऑब्जेक्ट को अगर ये vector field में रखेंगे तो ये जो ऑब्जेक्ट होगा वो अपनी एक्सिस से कर जाएगा रोटेट, ये जो ऑब्जेक्ट होगा वो अपनी एक्सिस से कर जाएगा रोटेट। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें ये वाली vector field के साथ एसोसिएटेड है रोटेटिंग इफेक्ट, ये वाली vector field में भी हमें रोटेटिंग इफेक्ट दिख रहा है। तो हम लोग बोल सकते हैं ये वाली vector field का जो Curl होगा वो होगा नॉन जीरो। सिमिलरली ये वाली vector field का भी जो कर्लिंग इफेक्ट होगा वो होगा नॉन जीरो, क्योंकि जो vector field है इसमें रोटेटिंग इफेक्ट है। मगर ये वाली vector field को अगर हम लोग कंसीडर करें तो ये वाली vector field का जो Curl होगा या फिर जो कर्लिंग इफेक्ट होगा ये वाली vector field का वो होगा जीरो, क्योंकि जो ऑब्जेक्ट होगा अपनी एक्सिस से रोटेट ही नहीं करेगा, ये ऑब्जेक्ट ट्रांसलेशनल मोशन कवर करेगा। मतलब ये जो ऑब्जेक्ट का जो डिस्प्लेसमेंट होगा वो होगा लीनियर डिस्प्लेसमेंट। इन शॉर्ट ये ऑब्जेक्ट अपनी एक्सिस से करेगा ही नहीं रोटेट, तो जो कर्लिंग इफेक्ट होगा ये vector field का वो होगा जीरो, क्योंकि जो vector field है इसका कोई रोटेटिंग इफेक्ट ही नहीं है। तो Curl का मतलब ये होता है, जो Curl होता है वो प्रॉपर्टी होती है vector field की, और जो Curl होता है वो इंडिकेट करता है vector field का रोटेटिंग इफेक्ट। अगर vector field में अगर रोटेटिंग इफेक्ट अगर जीरो होता है तो उस केस में जो Curl होता है vector field का वो होता है जीरो। अगर vector field में अगर रोटेटिंग इफेक्ट अगर नॉन जीरो होता है, अगर vector field में अगर कर्लिंग इफेक्ट अगर एग्जिस्ट कर रहा होता है तो उस केस में जो vector field का जो Curl होता है वो होता है नॉन जीरो। या यहाँ पर अगर हम लोग देखें ये वाली vector field में रोटेटिंग इफेक्ट है, ये वाली vector field में भी रोटेटिंग इफेक्ट है, तो ये वाली vector field का जो कर्लिंग इफेक्ट होगा वो होगा नॉन जीरो। सिमिलरली ये वाली vector field का भी जो Curl होगा वो होगा नॉन जीरो।
Curl of a vector field shows the rotating effect of a vector. तो जो vector field का जो Curl होता है वो इंडिकेट करता है वो vector field का रोटेटिंग इफेक्ट। जो रोटेशन होता है वेक्टर का वो इनफाइनाइटेसिमल स्मॉल होगा इन टर्म्स ऑफ मैग्नीट्यूड। जो वेक्टर का जो रोटेशन होगा उसका जो मैग्नीट्यूड होगा वो इनफाइनाइटेसिमल स्मॉल होगा, क्योंकि जो vector field का जो Curl होता है वो एक पॉइंट का फंक्शन होता है। जो vector field का जो Curl होता है वो एक पॉइंट का फंक्शन होता है। Curl of a vector field यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं, curl of a vector field is also a point function like a divergence. जैसे कि हमें पता है जो डाइवर्जेंस होता है वो एक पॉइंट का फंक्शन होता है, तो जो Curl होता है वो भी एक पॉइंट का फंक्शन होता है। अगर मुझे vector field में एक सर्टन पॉइंट पर अगर Curl फाइंड आउट करने बोल दिया जाए तो पॉइंट के अक्रॉस मैं कंसिडर करूंगा इनफाइनाइटेसिमल लूप, और वो जो इनफाइनाइटेसिमल लूप होगा उसका मैं close line integration find out करूंगा, और जो क्लोज लाइन इंटीग्रेशन होगा उसको मैं लूप के एरिया के साथ डिवाइड कर दूंगा, जिसकी वजह से पॉइंट का कर्लिंग इफेक्ट मुझे मिल जाएगा। इसके बारे में तो हम लोग आगे डिस्कस करने ही वाले। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें जो Curl होता है कोई भी वेक्टर फंक्शन का वो vector field का होता है, और जो डाइवर्जेंस होता है कोई भी वेक्टर फंक्शन का, वेक्टर फंक्शन का जो डाइवर्जेंस होता है वो स्केलर फील्ड का होता है, जिसमें कोई डायरेक्शन नहीं होता। अभी हम लोग मान लेते हैं जो वेक्टर फंक्शन है या फिर जो vector field है वो एक्स वाई जेड के फंक्शन में, अगर vector field अगर एक्स वाई और जेड के फंक्शन में होती है तो जो Curl होता है वो vector field का जो Curl होता है जो कि एक्स वाई जेड के फंक्शन में होगा उसको हम लोग शो कर सकते हैं cross product of that vector field along with the del operator. यहाँ पर ये वाला जो टर्म होता है curl of a vector function वो एग्जैक्टली बराबर में होता है ये वाले टर्म के। ये आपको नोट करना होगा, cross product of the vector function along with the del operator. यहाँ पर ये जो ऑपरेटर होता है ये ऑपरेटर को हम लोग बोलते हैं डेल ऑपरेटर या फिर बोल सकते हैं नैबला ऑपरेटर। और ये जो डेल ऑपरेटर होता है वो मैथमेटिक मैथमेटिकली पाया गया है कि यह बराबर में होता है unit vector I cap partial with respect to x plus unit vector j cap partial with respect to y plus unit vector k cap partial with respect to z. Cross sign as it is, cross symbol. और ये जो वेक्टर फंक्शन होगा वो बराबर में होगा unit vector I cap F x plus unit vector j cap F y plus unit vector k cap F z. तो यहाँ पर अगर हम लोग इसको अगर हम लोग मैथमेटिकली आगे कंप्यूट करें तो यहाँ पर हमें कंसिडर करना होगा मैट्रिक्स, और जो मैट्रिक्स होगी उसका होगा डिटर्मिनेंट। तो यहाँ पर हम लोग जो मैट्रिक्स कंसिडर करेंगे वो थ्री बाय थ्री की मैट्रिक्स होगी। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें ये वाला जो टर्म होता है वो एग्जैक्टली बराबर में होता है इसके, तो हम लोग लिख सकते हैं cross product of that vector function along with the del operator, वो बराबर में होगा। यहाँ पर हमने कंसिडर किया matrix unit vector I cap unit vector j cap unit vector k cap. फिर उसके बाद हम लोग कंसिडर करेंगे partial with respect to x, partial with respect to y, partial with respect to z. फिर उसके बाद F x F Y F Z. अभी हम लोग ये जो मैट्रिक्स है इसको हम लोग अभी सॉल्व करेंगे। तो जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो उस केस में हम लोग क्या करेंगे, ये टर्म एज it is होगा। यहाँ पर ये जो यूनिट वेक्टर आई कैप होगा उसको हम लोग कॉमन आउट कर लेंगे। फिर उसके बाद ये जो फर्स्ट रो और जो फर्स्ट कॉलम होगा उसको हम लोग हाइड कर देंगे, और ये दोनों का हम लोग प्रोडक्ट कंसिडर करेंगे और ये दोनों का प्रोडक्ट कंसिडर करेंगे। तो हमें मिल जाएगा partial differentiation of F Z with respect to y minus partial differentiation of F Y with respect to Z. अभी हम लोग ये जो जे कैप होगा उसको हम लोग कंसिडर करेंगे माइनस साइन, ये यूनिट वेक्टर जे कैप। अभी हम लोग क्या करेंगे, ये जो फर्स्ट रो और जो सेकंड कॉलम होगा दोनों को हाइड कर देंगे, और ये जो दोनों है ये दोनों का प्रोडक्ट कंसीडर करेंगे और ये दोनों का प्रोडक्ट कंसीडर करेंगे। तो हमें मिल जाएगा partial differentiation of f z with respect to x minus partial differentiation of f x with respect to z. फिर उसके बाद क्या करेंगे, हम लोग कंसीडर करेंगे plus unit vector k cap. ये फ़र्स्ट रो और तीसरे वाले कॉलम को हाइड कर देंगे तो हमें मिल जाएगा partial differentiation of f y with respect to x minus partial differentiation of f x with respect to y. यहाँ पर ये वाला जो, यहाँ पर ये वाला जो रिलेशन है, ये वाला रिलेशन इंडिकेट कर रहा है आपको कल। जब हम लोग थ्री डायमेंशन में प्रोपगेट करेंगे तो उस केस में हम लोग डिस्कस करेंगे कि जो ये ये जो फ़ंक्शन होता है, ये जो टर्म होता है, वो हमें इंडिकेट करता है कल। ये जो टर्म होता है वो इंडिकेट करता है हमें कल। तो इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे जब हम लोग कर्लिंग इफ़ेक्ट के बारे में और डिटेल एनालिसिस करेंगे तब। अभी हम लोग क्या करेंगे तो कुछ तो कुछ इस तरीके से जो कर्ल होता है कोई भी वेक्टर फ़ंक्शन का, उसको हम लोग मैथमेटिकली कंप्यूट करते हैं। जो कोई भी जो vector field होती है उसका जो कर्ल होता है उसको मैथमेटिकल कंप्यूटेशन हम लोग इसी तरीके से परफॉर्म करते हैं। अभी हम लोग क्या करेंगे, जो कर्ल है vector field के कर्ल के बारे में अभी हम लोग थोड़ा इंट्यूशन ग्रो कर लेते हैं, मैथमेटिकल इंट्यूशन। मतलब अभी हम लोग क्या डिस्कस करने वाले हैं, हम लोग एक फार्मूला ऑब्टेन करेंगे और वो with the help of that formula, वो जो फार्मूला होगा उसका यूज़ करते हुए हम लोग किसी भी पर्टिकुलर पॉइंट पर हमने कर्ल फाइंड आउट करने बोले तो हम लोग फाइंड आउट कर पाएँगे। सिमिलरली हम लोग क्या करेंगे, हम लोग एक और एक चीज़ प्रूव करेंगे जिसमें हम लोग देखेंगे कि अगर कोई भी vector field का अगर कर्लिंग इफेक्ट अगर नॉन जीरो होता है तो उस केस में जो क्लोज लाइन इंटीग्रल होता है वो होता है नॉन जीरो। और अगर कोई भी vector field का अगर कर्लिंग इफेक्ट अगर जीरो होता है, कर्ल अगर कोई भी vector field का अगर जीरो होता है तो उस केस में जो क्लोज लाइन इंटीग्रल होगा वो होगा जीरो। तो जैसे कि मैंने आपको बोला, फर्स्ट हमें क्या प्रूव करना है, हम हम लोग सबसे पहले एक फार्मूला ऑब्टेन करेंगे और वो फार्मूला के हेल्प से हम लोग किसी भी एक पर्टिकुलर पॉइंट पर हमें कर्लिंग इफेक्ट अगर फाइंड आउट करने बोले तो उसको फाइंड आउट कर पाएँगे। तो यहाँ पर हमने कंसिडर किया वाई एक्सिस और यहाँ पर हमने कंसिडर किया एक्स एक्सिस और यहाँ पर हमने कुछ इस तरीके की vector field कंसिडर की। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें जो vector field का जो मैग्नीट्यूड है वो है कांस्टेंट, तो ऑब्वियसली यहाँ पर कोई कर्लिंग इफेक्ट नहीं होगा। यहाँ पर हमने कंसिडर किया यह है पर्टिकुलर पॉइंट, ये पर्टिकुलर पॉइंट का मुझे फाइंड आउट करना है कर्ल, या फिर बोल सकते हैं पर्टिकुलर पॉइंट का मुझे कर्लिंग इफेक्ट फाइंड आउट करना है। तो मैं क्या करूँगा, ये जो पॉइंट होगा इसके अक्रॉस मैं ड्रॉ करूँगा कुछ इस तरीके की इनफाइनाइटेसिमल लूप। ये जो लूप होगी इसका जो मैग्नीट्यूड होगा, मतलब ये जो लूप का जो सरकमफेरेंस होगा बहुत छोटा होगा, इनफाइनाइटेसिमल स्मॉल होगा। तो यहाँ पर ये जो लूप के साथ एसोसिएटेड जो vector field होगी वो vector field का अगर मैं क्लोज लाइन इंटीग्रल अगर कंसिडर करता हूँ और वो क्लोज लाइन इंटीग्रल को, ये क्लोज लाइन इंटीग्रल को अगर मैं ये लूप के एरिया के साथ, अगर हम लोग देखें लूप के अंदर का जो एरिया होगा जो कि डी एस होगा, जो कि बराबर में होगा जीरो के, तो अगर मैं लूप के एरिया के साथ अगर मैं ये क्लोज लाइन इंटीग्रल को अगर मैं डिवाइड कर दूँ तो उस केस में पर्टिकुलर पॉइंट का जो कर्ल होगा वो हमें मिल जाएगा। तो जो कर्ल एसोसिएटेड होगा वो पॉइंट के साथ जो कि vector field में प्रेजेंट है वो बराबर में होगा close line integral of the vector field along the close loop या फिर अलॉन्ग the close curve. तो यहाँ पर हम लोग ये वाले सिंबल से शो कर सकते हैं close line integral along the close curve. और यहाँ पर ये जो डेल्टा एस जो एरिया अगर उसके साथ अगर मैं डिवाइड कर दूँ तो ये जो पॉइंट का जो कर्लिंग इफेक्ट होगा वो मुझे मिल जाएगा।
यहाँ पर जैसे कि मैंने बोला था, ये वाला जो टर्म होता है वो बराबर में होता है cross product of the vector function along with the del operator. तो इसके आगे हम लोग लिख सकते हैं cross product of the vector function along with the del operator is equal to limit delta S tends to zero close line integral of the vector field along with the delta S divided by delta S. तो ये वाला जो रिलेशन है बहुत इंपॉर्टेंट रिलेशन है। ये रिलेशन का यूज़ करते हुए आप फाइंड आउट कर सकते हो कल किसी भी एक पर्टिकुलर पॉइंट पर। अगर आपको कोई पूछ ले किसी भी एक पर्टिकुलर पॉइंट पर कल मुझे फाइंड आउट करना है, तो आप कैसा फाइंड आउट करके बताओगे? वो पर्टिकुलर पॉइंट के अक्रॉस आप कंसिडर करोगे इनफाइनाइटेसिमल लूप, और वो जो लूप का जो क्लोज लाइन इंटीग्रल होगा आप वो फाइंड आउट करोगे और उसको एरिया के साथ डिवाइड कर दोगे वो लूप के एरिया के साथ, जिसके वजह से जो कल होगा वो पर्टिकुलर पॉइंट का आपको वो मिल जाएगा। यहाँ पर अगर हम लोग देखें limit delta S tends to zero, इसका मतलब क्या है, यहाँ पर ये हमें जो एरिया जो मिलेगा इसका जो मैग्नीट्यूड होगा वो इनफाइनाइटेसिमल स्मॉल होगा, या फिर बोल सकते हो जीरो के बराबर में होगा। आपको पता है क्लोज लाइन इंटीग्रल कैसा फाइंड आउट करते हैं, क्लोज लाइन इंटीग्रल को कैसा फाइंड आउट किया जाता है? तो अगर आपको नहीं पता है मैं आपको एक ओरली बता देता हूँ। Close line integral find out करने के लिए आप बेसिकली क्या करोगे, ये जो लूप होगा ये लूप में आप कंसिडर करोगे इनफाइनाइटेसिमल लेंथ और उसके साथ एसोसिएटेड vector field, और दोनों का जो डॉट प्रोडक्ट होगा आप उसको इंटीग्रेट कर दोगे क्लोज लूप में, जिसके वजह से आपको मिल जाएगा क्लोज लाइन इंटीग्रल। तो इनफाइनाइटेसिमल लेंथ या फिर बोल सकते हैं एलिमेंट्री लेंथ और एज अ वेक्टर और उसके साथ एसोसिएटेड vector field, अगर दोनों के डॉट प्रोडक्ट को आप इंटीग्रेट कर दो क्लोज लूप में तो आपको मिल जाएगा क्लोज लाइन इंटीग्रल। तो जो क्लोज लाइन इंटीग्रल होगा आप उस, आपको उसको डेल्टा एस से डिवाइड करना होगा, जो कि लूप के अंदर का एरिया होगा, तब जाके आपको वेक्टर फंक्शन का कर्लिंग इफेक्ट मिलेगा। अभी हम लोग क्या डिस्कस करेंगे, यहाँ तो हमने डिस्कस किया कि हम लोग जो कर्ल होता है किसी भी एक पर्टिकुलर पॉइंट पर उसको कैसा फाइंड आउट कर सकते हैं। अभी हम लोग डिस्कस करेंगे कि अगर कर्लिंग इफेक्ट अगर जीरो होता है तो उस केस में जो क्लोज लाइन इंटीग्रल होगा वो होगा जीरो, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जो कॉन्सेप्ट है बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, या फिर ये जो पॉइंट है बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप इसको नोट कर लो। अगर कर्लिंग इफेक्ट अगर नॉन जीरो होता है तो उस केस में जो क्लोज लाइन इंटीग्रल होगा वो होगा नॉन जीरो। अगर क्लोज लाइन इंटीग्रल अगर कोई भी vector field का अगर जीरो होता है तो उस केस में जो कर्ल होगा वो vector field का, या फिर जो कर्लिंग इफेक्ट होगा वो vector field का वो होगा जीरो। तो यहाँ पर हमने कंसीडर किया ये है vector field, यहाँ पर हमने कंसीडर किया वाई एक्सिस और यहाँ पर हमने एक्स एक्सिस और यहाँ पर हमने एज्यूम किया vector field. तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें जो vector field का जो मैग्नीट्यूड है वो ज़्यादा है और यहाँ पर ऐसा जो vector field का जो मैग्नीट्यूड है वो डिक्रीज करते जा रहा है, मतलब ये वाली vector field का मैग्नीट्यूड ज़्यादा है, ये वाली vector field का मैग्नीट्यूड कम है, इसका और कम है। तो अगर हम लोग देखें जो vector field का जो मैग्नीट्यूड है वो डिक्रीज करते जा रहा है तो ऑब्वियसली ये वाली vector field के साथ एसोसिएटेड होगा रोटेटिंग इफेक्ट, और ये वाली vector field का जो कर्लिंग इफेक्ट होगा वो ज़ीरो नहीं होगा, नॉन ज़ीरो होगा। तो यहाँ पर vector field देखते साथ ही हम लोग ये बोल सकते हैं कि जो कर्लिंग इफेक्ट होने वाला है वो नॉन जीरो होने वाला है। यहाँ पर हमें फाइंड आउट करना होगा क्लोज लाइन इंटीग्रल। तो close line integral find out करने के लिए हम लोग कंसीडर कर लेते हैं पर्टिकुलर पॉइंट। ये जो पर्टिकुलर पॉइंट है इसके अक्रॉस हम लोग कंसीडर कर लेते हैं क्लोज लाइन। यहाँ पर हमने कुछ इस तरीके की क्लोज लाइन कंसीडर किया ये पर्टिकुलर पॉइंट के अक्रॉस। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें ये वाली जो लाइन है, यहाँ पर ये वाली जो लाइन है, ये वाली लाइन आप इसको देख सकते हो, ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन है, ये हॉरिजॉन्टल लाइन का जो लाइन इंटीग्रल होगा वो होगा जीरो।
ये हॉरिजॉन्टल लाइन का लाइन इंटीग्रल और ये वाली हॉरिजॉन्टल लाइन का जो लाइन इंटीग्रल होगा वो होगा ज़ीरो। मगर ये वाली जो वर्टिकल लाइन होगी, ये दोनों जो वर्टिकल लाइन का जो लाइन इंटीग्रल होगा वो होगा नॉन ज़ीरो, क्योंकि ये दोनों लाइन के साथ एसोसिएटेड है vector field, ये दोनों लाइन के साथ एसोसिएटेड है vector field, जिसके वजह से दोनों लाइन का जो लाइन इंटीग्रल होगा वो होगा नॉन ज़ीरो। और यहाँ पर जब हम लोग close line integral find out करते हैं तो यहाँ पर हमारे पास एक ऑप्शन होता है कि हम लोग क्लॉकवाइज डायरेक्शन में भी close line integral find out कर सकते हैं और एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में भी आप close line integral find out कर सकते हो। तो ये आपके ऊपर कम्प्लीटली डिपेंड करता है। तो यहाँ पर हम लोग जो क्लोज लाइन इंटीग्रल जो फाइंड आउट करेंगे वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में फाइंड आउट करेंगे। तो हम लोग कुछ इस तरीके से close line integral find out करेंगे क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें, जब हम लोग ये वाली लाइन का जब लाइन इंटीग्रल परफॉर्म करेंगे तो उस केस में ये वाली लाइन का जो लाइन इंटीग्रल होगा वो होगा पॉजिटिव लाइन इंटीग्रल। सिमिलरली ये वाली लाइन का जब हम लोग लाइन इंटीग्रल परफॉर्म करेंगे तो उस केस में जो लाइन इंटीग्रल होगा वो होगा नेगेटिव लाइन इंटीग्रल। क्यों? क्योंकि हम लोग क्लॉकवाइज डायरेक्शन में प्रोसीड कर रहे हैं। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें ये वाली लाइन का लाइन इंटीग्रल का डायरेक्शन ये और ये वाली लाइन का जो लाइन इंटीग्रल का जो डायरेक्शन है वो ये, दोनों का जो डायरेक्शन है लाइन इंटीग्रल का वो अपोजिट है। तो इसलिए यहाँ पर हमने कन्वेंशन कंसिडर किया, ये यहाँ पर ये वाली जो लाइन होगी इसका जो लाइन इंटीग्रल होगा होगा पॉजिटिव लाइन इंटीग्रल, ये वाली जो लाइन होगी इसका जो लाइन इंटीग्रल होगा वो होगा नेगेटिव लाइन इंटीग्रल। जो पॉजिटिव लाइन इंटीग्रल का जो मैग्नीट्यूड होगा वो ज़्यादा होगा, जो मैग्नीट्यूड होगा पॉजिटिव लाइन इंटीग्रल का वो ज़्यादा होगा, magnitude of positive line integral is more, और जो नेगेटिव लाइन इंटीग्रल ये वाली लाइन इंटीग्रल का जो मैग्नीट्यूड होगा वो कम होगा, magnitude of negative line integral is less. उसका रीज़न ये है कि अगर हम लोग जब ये वाली लाइन इंटीग्रल, ये वाली लाइन का जब हम लोग लाइन इंटीग्रल परफॉर्म करेंगे तो उस केस में ये वाली जो vector field है जो कि लाइन के साथ एसोसिएटेड है उसका मैग्नीट्यूड ज़्यादा है। तो हम लोग बोल सकते हैं जो पॉजिटिव लाइन इंटीग्रल होगा, पॉजिटिव लाइन इंटीग्रल का जो मैग्नीट्यूड होगा वो ज़्यादा होगा। सिमिलरली जब हम लोग ये वाली लाइन का लाइन इंटीग्रल फाइंड आउट करेंगे तो उस केस में ये लाइन के साथ एसोसिएटेड जो vector field का जो मैग्नीट्यूड है वो कम है, जिसके वजह से ये वाली लाइन का जो लाइन इंटीग्रल होगा, जो नेगेटिव लाइन का जो लाइन इंटीग्रल होगा उसका जो मैग्नीट्यूड होगा वो कम होगा, क्योंकि ये वाली लाइन के साथ एसोसिएटेड vector field का मैग्नीट्यूड कम है। तो मान लेते हैं पॉजिटिव लाइन इंटीग्रल का अगर मैग्नीट्यूड अगर प्लस फाइव होता है न्यूमेरिकली और नेगेटिव लाइन इंटीग्रल का लाइन इंटीग्रल अगर माइनस टू होता है तो उस केस में जो प्लस फाइव और जो माइनस टू है वो जीरो के बराबर नहीं हो सकता। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें जो क्लोज लाइन इंटीग्रल है, जो क्लोज लाइन इंटीग्रल है वो है non zero. Close line integral non zero, उसका रीज़न ये कि जो इलेक्ट्रिक फील्ड का जो कर्लिंग इफेक्ट है वो है नॉन जीरो। तो अगर इलेक्ट्रिक फील्ड का अगर कर्लिंग इफेक्ट अगर नॉन जीरो होता है तो उस केस में जो इलेक्ट्रिक फील्ड का जो क्लोज लाइन इंटीग्रल होगा वो होगा जीरो। मतलब यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड का आई I mean जो क्लोज लाइन इंटीग्रल होगा वो होगा नॉन जीरो। इलेक्ट्रिक फील्ड का अगर कर्लिंग इफेक्ट अगर नॉन जीरो होता है तो जो क्लोज लाइन इंटीग्रल होगा वो होगा नॉन जीरो। तो अगर इलेक्ट्रिक फील्ड में अगर कर्लिंग इफेक्ट है तो उस केस में जो Curl होगा वेक्टर फंक्शन का वो जीरो के बराबर नहीं होगा। तो अब तक के हमने क्या डिस्कस किया, अगर कर्लिंग इफेक्ट अगर नॉन जीरो होता है, अगर वेक्टर फंक्शन का अगर Curl अगर नॉन जीरो होता है तो उस केस में जो क्लोज लाइन इंटीग्रल होता है वो भी होता है नॉन जीरो। इसका मतलब ये जो vector field है इसके साथ एसोसिएटेड है रोटेशन। अगर ये vector field में अगर कोई भी एक वन डायमेंशनल ऑब्जेक्ट आप रख दो तो जो वन डायमेंशनल ऑब्जेक्ट होगा वो अपनी एक्सिस से कर जाएगा रोटेट।
सिमिलरली एक एग्जांपल हम लोग यहाँ पर कंसीडर करेंगे जिसमें हम लोग देखेंगे कि जो क्लोज लाइन इंटीग्रल है वो है जीरो, क्योंकि कर्लिंग इफेक्ट जीरो है। तो यहाँ पर हमने कंसीडर किया वाई एक्सिस और यहाँ पर हमने कंसीडर किया एक्स एक्सिस। तो यहाँ पर हमने जो vector field consider करे उसका जो मैग्नीट्यूड है वो है कांस्टेंट। यहाँ पर हमने जो vector field एज्यूम किया है उसका मैग्नीट्यूड कांस्टेंट है, हम लोग देख सकते हैं। और ये पर्टिकुलर पॉइंट है, पर्टिकुलर पॉइंट का मुझे फाइंड आउट करना है कल। तो पर्टिकुलर पॉइंट के अक्रॉस मैं ड्रॉ करूँगा एक क्लोज लाइन। तो कुछ इस तरीके से मैं क्लोज लाइन ड्रॉ करूँगा पर्टिकुलर पॉइंट के अक्रॉस। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें, जब हम लोग ये वाली लाइन का लाइन इंटीग्रल परफॉर्म करेंगे तो ये जो लाइन इंटीग्रल होगा वो होगा पॉजिटिव। सिमिलरली ये वाली लाइन का जो लाइन इंटीग्रल होगा वो होगा नेगेटिव, क्योंकि हम लोग क्लॉकवाइज डायरेक्शन में लाइन इंटीग्रल को परफॉर्म करेंगे। यहाँ पर ये वाली जो लाइन होगी इसका जो लाइन इंटीग्रल होगा वो होगा जीरो, ये वाली लाइन का भी जो लाइन इंटीग्रल होगा वो होगा जीरो। यहाँ पर अगर हम लोग देखें ये पॉजिटिव लाइन इंटीग्रल का जो मैग्नीट्यूड होगा वो सेम होगा और नेगेटिव लाइन इंटीग्रल का भी मैग्नीट्यूड सेम होगा, क्योंकि अगर हम लोग देखें ये जो पॉजिटिव लाइन, ये पॉजिटिव लाइन इंटीग्रल या फिर ये वाली लाइन के साथ एसोसिएटेड जो vector field है जो कि ब्लू कलर की एरो शो कर रही है उसका जो मैग्नीट्यूड है वो सेम है। सिमिलरली ये वाली लाइन के साथ एसोसिएटेड जो vector field है उसका जो मैग्नीट्यूड है वो भी है सेम। तो vector field का मैग्नीट्यूड सेम है तो उस केस में जो पॉजिटिव लाइन इंटीग्रल और जो नेगेटिव लाइन इंटीग्रल होगा दोनों का जो मैग्नीट्यूड होगा वो होगा सेम। तो न्यूमेरिकली मान लेते हैं पॉजिटिव लाइन इंटीग्रल अगर प्लस टू का होता है और नेगेटिव लाइन इंटीग्रल की वैल्यू अगर माइनस टू होती है तो उस केस में प्लस टू माइनस टू हो जाएगा जीरो। इसका मतलब जो कर्लिंग इफेक्ट है वो है जीरो। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें जो क्लोज लाइन इंटीग्रल है वो है zero, close line integral, integral zero है क्योंकि जो कर्लिंग इफेक्ट है वो है जीरो। तो अगर कल कोई भी vector field का अगर कर्लिंग इफेक्ट अगर जीरो होता है तो उस केस में जो क्लोज लाइन इंटीग्रल होगा, जो क्लोज लाइन इंटीग्रल होगा वो होगा जीरो। और सिमिलरली जैसे कि यहाँ पर हमने close line integral find out किया था, ये दोनों जो हॉरिजॉन्टल लाइन होगी, ये दोनों हॉरिजॉन्टल लाइन का जो क्लोज लाइन इंटीग्रल होगा वो होगा जीरो, क्योंकि ये दोनों लाइन के साथ कोई vector field link नहीं कर रही है। तो यहाँ पर हमने क्या डिस्कस किया, अगर ये जो पॉइंट है बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अगर ये पॉइंट अगर आपका क्लियर हो जाता है ना तो जो कल का जो जैसे कि इलेक्ट्रिक फील्ड का Curl ज़ीरो क्यों होता है, इलेक्ट्रिक फील्ड कंजर्वेटिव फील्ड होती है, या फिर जो आगे बहुत से ऐसे जो कॉन्सेप्ट होते हैं जहाँ पे आप डिस्कस करोगे कि इलेक्ट्रिक फील्ड का अगर Curl अगर ज़ीरो होता है तो क्लोज लाइन इंटीग्रल ज़ीरो होगा, क्लोज लाइन इंटीग्रल अगर ज़ीरो होगा तो जो Curl होगा वो होगा ज़ीरो। अगर कल कर्लिंग इफेक्ट अगर नॉन ज़ीरो है तो उस केस में जो क्लोज लाइन इंटीग्रल होगा वो होगा नॉन ज़ीरो, और अगर Curl अगर ज़ीरो है तो obviously close line integral zero होगा। मैं same thing again and again repeat कर रहा हूँ ताकि आप इसको पिन पॉइंट कर लो। तो यहाँ पर हमने क्या डिस्कस किया, इलेक्ट्रिक फील्ड का अगर कर्लिंग इफेक्ट अगर जीरो होता है तो जो क्लोज लाइन इंटीग्रल होगा वो होगा जीरो। अगर Curl कोई भी vector field का अगर नॉन जीरो होता है तो उस केस में जो क्लोज लाइन इंटीग्रल होगा वो भी होगा नॉन जीरो। और Curl हमें क्या बताता है, कोई भी vector field का रोटेटिंग इफेक्ट, और जो Curl होता है वो vector field के साथ एसोसिएटेड होता है और वो पॉइंट फंक्शन होता है। और Curl को फाइंड आउट करने के लिए हम लोग एक पॉइंट के अक्रॉस ड्रॉ करते हैं इनफाइनाइटेसिमल लूप, और वो जो इनफाइनाइटेसिमल लूप है उसका हम लोग close line integral find out करते हैं, और जो क्लोज लाइन इंटीग्रल होता है उसको हम लोग जो एरिया होता है इनफाइनाइटेसिमल एरिया उसके मैग्नीट्यूड के साथ, मतलब जो लूप का जो एरिया होता है उसके उस वो एरिया के साथ हम लोग कर देते हैं डिवाइड, जिसके वजह से वो पर्टिकुलर पॉइंट का जो Curl होता है वो हमें मिल जाता है।